यहाँ पे गाइस आज हम बात करने वाले हैं home credit Ujjwal EMI card की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करने की। बिल्कुल आप लोग इसकी लिमिट अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो, वो भी बिल्कुल जेन्युइन तरीके से। आप लोगों को किसी भी स्टोर पे विजिट नहीं करना है, आप लोगों को सिर्फ एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। उस एप्लीकेशन की मदद से इंस्टेंट और काफ़ी आसानी से आप लोग home credit EMI card की लिमिट अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोग चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे जरूर सेट करें। तो चलिए फटाफट से एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। मैंने एप्लीकेशन को ओपन कर लिया। बात करते हैं एप्लीकेशन को डाउनलोड कहाँ से करना है, आप लोगों को ये एप्लीकेशन कहाँ पे मिलेगी। तो सबसे पहले गाइस आप लोगों को इस एप्लीकेशन का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा। अदरवाइज गाइस आप लोग डायरेक्ट गूगल प्ले स्टोर पे सर्च कर सकते हो, थ्री डॉट थ्री डॉट के नाम से ये एप्लीकेशन आप लोगों को मिल जाएगी। तो सिंपली गाइस आप लोगों ने उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही आप लोग थ्री डॉट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लोगे, उस पर साइन अप वगैरह और केवाईसी अपनी कंप्लीट कर लोगे, उसके बाद आपको थ्री प्लस का ऑप्शन मिल जाएगा, यानी कि टी डी प्लस का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप लोग वहाँ पर क्लिक करके इस वाली एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लोगे, जो कि यहाँ पे देख सकते हो टी डी प्लस का ऑप्शन आ रहा है। तो आप लोगों को उस एप्लीकेशन के अंदर इस वाली एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा, तो आप लोग सिंपली वहीं से डाउनलोड कर लेना। अदरवाइज गाइस आप लोग उस एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं करना चाहते हो तो इस वाली एप्लीकेशन का जो ये वर्जन है इसका लिंक डायरेक्ट मैं आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप लोग उस पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन को डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। अब यहाँ पे गाइस आप लोग गेम वगैरह भी प्ले कर सकते हो, लेकिन गाइस यहाँ पे हम जो है अभी कोई भी गेम वगैरह प्ले करने वाले नहीं है। यहाँ पे सिंपली मैं आप लोगों को प्रोसेस बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से आप लोग home credit EMI card की लिमिट यहाँ पे ऐड करके उसको अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो कोने पे एक वॉलेट का ऑप्शन आ रहा है, तो आपने सिंपली वॉलेट पे क्लिक कर देना है। वॉलेट पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे गाइस ऐड मनी करने के लिए बोल रहा है, जो कि गाइस आप लोग इस एप्लीकेशन पे एक रुपये से लेके दस हज़ार रुपये तक का ऐड मनी कर सकते हो, यानी मिनिमम एक रुपये और मैक्सिमम एक बार में आप दस हज़ार की ऐड मनी कर सकते हो, इससे ऊपर की ऐड मनी नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली आप लोग जो है अमाउंट एंटर कर लेंगे अपने अकॉर्डिंग, ठीक है, जितना भी आपको ट्रांसफर करना है। यहाँ पे गाइस आप लोगों को मैक्सिमम जो लिमिट मिलती है वो दस हज़ार रुपये की ही मिलती है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे पर मंथ दस हज़ार रुपये ऐड करके उसको अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। तो अभी यहाँ पे आपको अमाउंट एंटर करके सिंपली यहाँ ऐड का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। इसके बाद आपने किसी भी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, जैसे कि पे, यूज, डेबिट या क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग, किसी भी ऑप्शन पे आपने सिंपली क्लिक कर देना है। अब किसी भी ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जस्ट यहाँ पे आपने थोड़ा सा वेट करना है। इसके बाद जो भी पेमेंट गेटवे वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे गाइस हमारे सामने जो है पेमेंट गेटवे ओपन हो चुका है, ठीक है। अब इसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो एक एरो का आइकन आ रहा है, जो कि हमें यहाँ पे क्लिक करके इसको बैक करना है। तो सिंपली आपने यहाँ पे कोई भी प्रोसेस नहीं करना है, सिंपली यहाँ से आपने बैक कर लेना है इस पे क्लिक करके, ठीक है। जैसे ही आप लोग बैक आ जाते हो उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे गाइस आपने क्या करना है, सिंपली इसको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे देख सकते हो आपको एक ई एम आई का ऑप्शन मिल रहा है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, सिंपली ई एम आई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब ई एम आई वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे क्या होगा कि आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी भेज दिया जाएगा, अगर आपके कोई कार्ड यहाँ पे सेव होते हैं तो। अदरवाइज आपने क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो स्किप का ऑप्शन आ रहा है, आपने सिंपली स्किप पे क्लिक कर देना है। अब स्किप पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हो कि आपके सामने कितने सारे ऑप्शन आ चुके।
जो कि यहाँ पे आप लोग जो है किसी भी बैंक के क्रेडिट कार्ड की लिमिट भी ऐड कर सकते हो, यानी कि क्रेडिट कार्ड से भी ऐड मनी यहाँ पे कर सकते हो। प्लस आप लोग वन कार्ड की लिमिट भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और उसके बाद जो एलरी सैलरी है उसका भी कार्ड जो मिलता है उसकी लिमिट भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो कि होम क्रेडिट का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, यानी कि आपका जो भी होम क्रेडिट का कार्ड है वो यहाँ से यूज होने वाला है। यहाँ से आप लोगों को लिमिट अपनी यूज करना है। तो सिंपली अभी आपने क्या करना है, होम क्रेडिट को सेलेक्ट कर लेना है। होम क्रेडिट पे जैसे आप लोग क्लिक करोगे ये सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है, आपने सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे मोबाइल नंबर आपका मांगेगा, ठीक है, एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए। जैसा कि मैंने पहले ही आप लोगों को बताया कि आपका जो होम क्रेडिट का कार्ड है वो एक्टिव होना चाहिए। अगर वो कार्ड ब्लॉक होता है तो आप लोग उसको यूज नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्या करना है कि अपना जो है मोबाइल नंबर डाल के चेक एलिजिबिलिटी पे क्लिक करके सिंपली अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर लेना। जैसा कि हम यहाँ पे अपने इस वाले मोबाइल नंबर को सिंपली यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे दूसरा मोबाइल नंबर एंटर कर लेता हूँ, ठीक है। जो भी जिस नंबर से मेरी ईएमआई कार्ड बना हुआ है वो नंबर मैंने यहाँ पे एंटर कर दिया। और उसके बाद आपने क्या करना है, सिंपली चेक एलिजिबिलिटी का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद गाइस मेरा जो कार्ड है वो अभी ब्लॉक है, जिसके कारण यहाँ पे देख सकते हो नॉट एलिजिबल बताया जा रहा है, ठीक है। अगर आपका कार्ड एलिजिबल होता है, आप लोगों का कार्ड एक्टिव होता है, आपके कार्ड पे कोई लिमिट पड़ी होती है, तो सिंपली इसके बाद आप लोग जैसे ही चेक एलिजिबिलिटी पे क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पे ईएमआई प्लान आ जाते हैं, जिस पे गाइस आप लोगों को नो कॉस्ट ईएमआई का भी ऑप्शन मिल जाता है और प्लस अप टू चौबीस महीने तक का भी ऑप्शन मिल जाता है। यानी कि आप लोग नो कॉस्ट ईएमआई का ऑप्शन लेना चाहो तो आप लोग तीन महीने का ऑप्शन सेलेक्ट करके उसको नो कॉस्ट पे ले सकते हो। अगर आप लोग छः महीने, नौ महीने, बारह महीने के लिए ईएमआई लेना चाहते हो तो उस पर आप लोगों को इंटरेस्ट देना होगा। ईएमआई प्लान सेलेक्ट करने के बाद गाइस आप लोगों के सामने कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, तो आप लोग सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करके यहाँ पे ओटीपी वेरिफिकेशन को कंप्लीट कर लेंगे। यानी कि जैसे आप लोग ईएमआई प्लान को सेलेक्ट करेंगे, इनकी टर्म्स को एग्री कर लेंगे, उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर, रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड करा जाएगा, तो वो ओटीपी सिंपली यहाँ पे फिलअप करके आप लोग सिंपली प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। अब प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपकी जो ऐड मनी है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगी। यानी कि आपके होम क्रेडिट कार्ड से यहाँ पे अमाउंट काट के यहाँ पे इंस्टेंट ऐड कर दिया जाएगा। ये नहीं कि आपको ईएमआई में अमाउंट मिलेगा। जो भी आप यहाँ पे अमाउंट ऐड करते हो नौ हज़ार, दस हज़ार या एक हज़ार, पाँच हज़ार, जितना भी अमाउंट आप ऐड करते हो उसको इंस्टेंट यहाँ पे ऐड कर दिया जाएगा। अभी मेरे कार्ड पे नॉट एलिजिबल बताया जा रहा है तो मैं यहाँ पे ऐड मनी नहीं कर सकता, लेकिन आपका जैसे ही यहाँ पे कार्ड एलिजिबल हो जाता है तो आप यहाँ पे ईएमआई प्लान सेलेक्ट करके ऐड मनी कर लेते हो। ऐड मनी करने के बाद गाइस क्या करना है, चलिए मैं वो भी आप लोगों को बता देता हूँ। जैसे ही आप लोग ऐड मनी कंप्लीट कर लेते हो उसके बाद गाइस आपने बैक आ जाना है, वॉलेट पे आ जाना है, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है कि जो भी आपने ऐड मनी करी उसको बैंक में ट्रांसफर करने के लिए गाइस आपको यहाँ पे देख सकते हो कॉइन का एक ऑप्शन शो कर रहा है, ठीक है। तो आपने सिंपली इस कॉइन पे क्लिक कर देना। अब इस कॉइन पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा, जो कि गाइस यहाँ पे बता दिया जाएगा कि आपके बोनस कॉइन कितने हैं, टोटल कॉइन कितने हैं और यहाँ पे डॉट कॉइन कितने हैं। जो कि गाइस मैं इस एप्लीकेशन को काफ़ी बार यूज कर चुका हूँ और बिल्कुल जेन्युइन एप्लीकेशन है। तुरंत 10 से 15 मिनट के अंदर आपका जो भी अमाउंट है वो आपके बैंक में ट्रांसफर कर देते हैं। यहाँ पे गाइस आपका जो भी अमाउंट है, जो भी डॉट कॉइन आप बाय करेंगे वो यहाँ पे ऐड हो जाएंगे, ठीक है।
अब यहाँ पे ध्यान देना कि आपका डायरेक्ट कैश ऐड नहीं होगा, यहाँ पे डॉट कॉइन ऐड होंगे इस वाले सेक्शन पे। अब इसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो रिडीम का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करके अपना जो भी अमाउंट है उसको रिडीम कर सकते हो। लेकिन गाइस यहाँ पे एक प्रॉब्लम और है, उसको भी आप लोगों को बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा कि अगर आप लोग यहाँ पे बाई चांस दस हज़ार रुपये की ऐड मनी कर लेते हो तो आप लोग उसको विड्रॉ कितनी बार में कर सकते हो, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो कि यहाँ पे देख सकते हो कि आपको मिनिमम और मैक्सिमम यहाँ पे लिमिट बताई जा रही है कि आप मिनिमम कितने कॉइन विड्रॉ कर सकते हो और मैक्सिमम कितने कॉइन विड्रॉ कर सकते हो। जो कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि आप मैक्सिमम रिडीमिंग लिमिट है जो पर डे की वो 2000 कॉइन, यानी कि 2000 कॉइन आप रिडीम करोगे, ये 2000 कॉइन दो सौ रुपये के बनते हैं और पाँच रुपये का आपसे चार्ज लिया जाएगा। यानी कि यहाँ पे 2000 कॉइन यानी कि दो सौ रुपये आप पर डे की लिमिट यहाँ पे बताई जा रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप लोग यहाँ पे 2000 पर ट्रांजेक्शन लिमिट निकाल सकते हो, यानी कि 2000 कॉइन पर ट्रांजेक्शन यहाँ से अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो। जैसे कि 2000 कॉइन की वैल्यू दो सौ रुपये होती है, ठीक है, तो आप लोग जो है दो सौ रुपये पर ट्रांजेक्शन यहाँ से निकाल सकते हो। जैसे कि यहाँ पे पर डे की लिमिट बताई जा रही है, लेकिन ऐसा नहीं है, आप पर ट्रांजेक्शन यहाँ पे दो सौ रुपये अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो, यानी कि दो सौ रुपये से ज़्यादा आप इस एप्लीकेशन से एक बार में रिडीम नहीं कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे मिनिमम पचास रुपये यानी कि पाँच सौ डॉट कॉइन एक बार में रिडीम कर सकते हो। तो यहाँ पे गाइस आपने क्या करना है, जैसे कि आपने दस हज़ार के या पाँच हज़ार के जितने के भी ऐड मनी कर लिया, तो यहाँ पे आपने दो हज़ार डॉट कॉइन करके उसको अपने बैंक में ट्रांसफ़र करना है। यानी कि आप दो हज़ार कॉइन यहाँ पे एंटर करोगे तो उसकी वैल्यू बनती है दो सौ रुपये। दो सौ रुपये में गाइस यहाँ पे पाँच रुपये प्लेटफॉर्म चार्ज काटा जाएगा, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। यानी कि पाँच रुपये प्लेटफॉर्म चार्ज आपसे लिया जाएगा। आप जितनी बार ट्रांजेक्शन करोगे हर बार ये पाँच रुपये चार्ज करा जाएगा। जैसा कि मैंने पहले ही बताया था, चार्जेस की बात करें तो ढाई परसेंट के चार्जेस ये एप्लीकेशन आप लोगों से चार्ज करती है। आप किसी भी एप्लीकेशन से आप लोग पे लेटर या कार्ड या क्रेडिट कार्ड की लिमिट बैंक में ट्रांसफ़र करते हो तो दो से ढाई परसेंट के चार्ज ईजिली दे देते हो। तो ये एप्लीकेशन भी आप लोगों से जो है ढाई परसेंट के ही चार्ज करेगी। यहाँ पे आप चाहे एक बार में ट्रांसफ़र करो चाहे दो बार में ट्रांसफ़र करो, ठीक है। यानी कि कम से कम पाँच रुपये प्लेटफॉर्म चार्ज आपसे हर ट्रांजेक्शन पे लिया जाएगा। तो आप यहाँ पे क्या करना है कि दो हज़ार डॉट कॉइन पर ट्रांजेक्शन करके यहाँ पे निकाल लेना। अब यहाँ पे पर डे की लिमिट बताई जा रही है, लेकिन इस पर ध्यान नहीं देना आपने। पर ट्रांजेक्शन दो हज़ार कॉइन एंटर करके सिंपली यहाँ पे आप एक दिन में दस, बारह, पंद्रह, बीस ट्रांजेक्शन तक का कंप्लीट कर सकते हो। यानी जितना अमाउंट है आप उसको एक ही दिन में रिडीम कर सकते हो, लेकिन आप एक बार में दो हज़ार कॉइन से ज़्यादा रिडीम नहीं कर सकते हो, ठीक है। इसका ध्यान देना है। तो आपने यहाँ पे डॉट कॉइन एंटर करके सिंपली रिडीम पे क्लिक कर देना। आप रिडीम पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके मोबाइल नंबर पे एक फिर से ओटीपी भेजा जाएगा, जिस मोबाइल नंबर से ये एप्लीकेशन का अकाउंट बना हुआ है। उसके बाद गाइस आप लोगों के सामने पेमेंट मोड सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा, जिसमें कि आपको bank account या फिर यूपीआई आईडी का ऑप्शन मिलेगा, वॉलेट का भी ऑप्शन मिलेगा। तो आपने वॉलेट वगैरह सेलेक्ट नहीं करना है, आप चाहो तो bank account सेलेक्ट कर सकते हो या फिर यूपीआई सेलेक्ट कर सकते हो। यूपीआई सेलेक्ट करने के बाद सिंपली गाइस आप लोग अपनी यूपीआई आईडी वगैरह एंटर कर दोगे। यूपीआई आईडी एंटर करने के बाद सिंपली आप रिडीम पे क्लिक करोगे तो आपका जो कैशबैक रिडीम, वहाँ पे कैशबैक रिडीमिंग बताएगा, ठीक है। वहाँ पे पॉइंट नहीं बताएगा, अमाउंट नहीं बताएगा, कैशबैक रिडीमिंग बताएगा। तो वहाँ पे आपने क्या करना है कि दस से पंद्रह मिनट वेट करना है, सिर्फ दस से पंद्रह मिनट। आप जैसे ही रिडीम पे क्लिक कर दोगे वैसे ही आपका जो अमाउंट है वो इन प्रोग्रेस में चला जाएगा और दस से पंद्रह मिनट के अंदर आपका जो भी अमाउंट आपके बैंक में इंस्टेंट ट्रांसफर कर दिया।